नगरपाली का परिशत जामुल के अध्याक्ष रिश्वर सिंग ठापुर द्वारा पाली का शेत्र के वाटदस संतोशी पारा के लीला चौराहा पर विशाल प्रभुश ग्राम की प्रतीमा लगाई जाएगी जिसके लिए तैयारिया अंतिम जरन पर है और से बितना ही नहीं इसके साथ ही साथ जामुल पाली का परिशत के ग्राम सुरुडू में अध्यक्ष द्वारा पुराने शिव मंदिर को नो निर्मित करा कर शिवाले शिवधाम का रूप भी दिया गया है और इसका कार भी लगभग पूरा हो चुका है जिसका लोकारपन और उद्घाटन समारों भी 22 जन्वरी को ही विशिष्ट अतिथियों की उपस्तिती में संपन कराये जाएगा इसे लेकर नगरपाली का परिशद जामुल की अध्यक्ष इश्वर सिंग ठाकुर ने इस प्रकार की जानकारी एसी इन नियूस को दिये जैसा कि मैं आपको बताना चाहूंगा पूरे भारत वर्स में 500 वर्स बाद एक ऐसी ऐसा समया है जिसमें राम लला जी की स्थापना हो रही है हमारे आयोध्या में तो हमारा जामुल भी एक भगवा में और आयोध्या के एक छोटे रूप में यहां दिखे उसी के तहत हम ल राम लला का एक भव्य मूर्ति का निर्मान किया गया है जो वहां इस्थापित होगा 22 तारिक को और साथ ही साथ हमारे शुडूंग जो मेरा ग्रीग्राम है यहां पर पुराना मंदिर मामा माया मंदिर है पीशे में और साथ ही के यहां पर कुवा था तो इसको एक हमने बहुत सारे लोग आएंगे पूरे जामूल के पूरी जनता जनारदन रहेगी और जामूल एक भगवा मैं के रूप में देखने को मिलेगा और एक छोटी सी कोसिस है कि एक नया रूप और हिंदूत्तों की धारा चले जो हमारे देश के अस्थवी प्रधान मंत्री का सपना है हिंदू रास्ट के रूप में पूरे भारतवर्स का एक पहचान बने और पूरा भारतवर्स हिंदू रास्ट के रूप में दिखे तो हमारी भी एक हमारे आदरनी मोदी जी के कांसेट में हमारे भी योगदान रहेगा यही हम करना चाहरे हैं राम लला 22 को जामूल में आ ऐसा आनंद होगा उसी तर्ज पर जामूल पाली का परिशत के अध्यक्ष भी जामूल में आनंद भरे माहूल को बनाने का प्रयास कर रहे हैं 22 जिनवरी को जामूल शेत्र को भी एक विशिष्ट पहचान मिलने जा रही है एसी इन निउस के लिए संतु शर्मा की रिपोर्ट